Alternate page with proper canonical tag. अगर आपके google search console में भी एरर दिखाई देती है तो आज के इस video में हम इस इशू को कंप्लीटली एक्सप्लेन करेंगे और साथ ही देखेंगे कि कैसे इसे एक chutki में सॉल्व करें। बट कोई video को सीधे सीधे एंड पर नहीं ले जाएगा इस चक्कर में। अगर रीजन नहीं समझेंगे तो सोल्यूशन भी समझ में नहीं आएगा। Hello everyone, I am Amit Tiwari for Amit Tiwari dot net और आज के इस सिंपल से video में हम गूगल की complex problem alternate page with proper canonical tag issue को डिस्कस कर रहे हैं। अपने google search console में लॉगिन करने के बाद साइड बार में इंडेक्स हेडलाइन पर फोकस करिए। यहां पर पहला ऑप्शन है पेजेस, इस पर क्लिक करिए। इस रिपोर्ट में गूगल आपकी वेबसाइट के सारे इंडेक्स हुए और नहीं इंडेक्स हुए पेजेस के नंबर दिखाई देता है। अगर आपकी वेबसाइट का कोई पेज इंडेक्स नहीं हुआ है तो गूगल आपको उन यूआरएल्स में से कुछ यूआरएल्स को यहां पर दिखाएगा और साथ ही वो कारण, रीजन भी बताता है जिनकी वजह से गूगल ने उन पेजेस को इंडेक्स नहीं किया है, ताकि आप इन रीजंस पर काम करें, इन्हें रिजॉल्व करें और अपने पेजेस को इंडेक्स करा सकें। यहीं इसी लिस्ट में आपको alternate page with proper canonical tag item दिखाई देता है। अगर आपको इस लिस्ट में ये आइटम नहीं दिखाई देता है तो इसका मतलब है कि आपकी वेबसाइट में किसी भी पेज में ये इशू नहीं आया है। Alternate page with proper canonical tag issue को समझने के लिए हमें एक एग्जाम्पल को देखना होगा। हमारी एक वेबसाइट है example dot com. इस वेबसाइट में तीन पेजेस हैं, example dot com slash page one, example dot com slash page two और example dot com slash page three. इन तीनों पेजेस में जो कंटेंट है वो सेम है, एकदम एक जैसा है। एज एन SEO हम जानते हैं कि गूगल एक जैसे कंटेंट वाले कई पेजेस को इंडेक्स नहीं करेगा, सिर्फ एक पेज को इंडेक्स करेगा। इन तीन पेजेस में से पेज टू हमको इंडेक्स कराना है, हम इसे इंडेक्स कराना चाहते हैं, ये हमारा फेवरेट है। तो हम पेज वन और पेज टू पर canonical टैग्स डालकर गूगल को बताएंगे कि हमारा फेवरेट पेज है पेज टू। example dot com slash page one पर यह टैग लगाया जाएगा। इसमें देखिए पेज टू को हमने कैनोनिकल बताया है और example dot com slash page three पर भी यही एग्जैक्टली टैग लगाया जाएगा जिसमें पेज टू को कैनोनिकल बताया गया है। बट इतने से काम नहीं होगा कंप्लीट। इस पेज टू पर भी यही canonical tag लगाया जाएगा क्योंकि हमें गूगल को इस पेज के लिए भी बताना पड़ेगा कि मैं अपने लिए भी कैनोनिकल हूं। सो यही टैग हम पेज टू पर भी लगाएंगे। पेज टू पर लगाए गए इस canonical tag को हम बोलेंगे सेल्फ रेफरेंसिंग कैनोनिकल। Now इन तीनों यूआरएल्स पर जब हमने canonical tag लगा दिया तो अब हम गूगल को बता रहे हैं कि इन तीनों पेजेस में एक जैसा कंटेंट है, बट आप पेज टू को इंडेक्स कर लो। अब अगर गूगल आपकी बात मान लेता है और पेज टू को ही इंडेक्स कर लेता है तो फिर पेज वन और पेज थ्री को इंडेक्स नहीं करेगा, करेक्ट? क्योंकि आपने canonical tag ही लगाया है, नो इंडेक्स नहीं लगाया है। इस पॉइंट को याद रखिएगा, अभी काम आएगा। अब अगर मैं पूछूं कि पेज वन और पेज थ्री को क्यों इंडेक्स नहीं किया है तो जवाब क्या होगा? भाई हमने ही बताया है गूगल को कि पेज टू को इंडेक्स करो, वन और थ्री को इंडेक्स नहीं करना है, इसीलिए गूगल ने इंडेक्स नहीं किया है। लेकिन google search console में ये नहीं लिख सकता है कि भाई तुमने ही बोला था, इसीलिए लिख देता है alternate page with proper canonical tag. ये इशू जिन जिन यूआरएल्स के साथ में आ रहा है उन सभी पर आपने canonical tag लगाया था और आपके canonical tag को गूगल ने मान लिया है, इसीलिए यूआरएल्स को इंडेक्स नहीं किया है। सो ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसका कोई सॉल्यूशन ढूंढने की जरूरत भी नहीं है। Alternate page with proper canonical tag को दिमाग में सेव कर लीजिए इस नाम से, मैंने ही बोला था, आगे कभी कंफ्यूजन नहीं होगा अब आपको। नाउ यहां पर बस एक पॉइंट है जिस पर डाउट हो सकता है आपको, वो है नो इंडेक्स टैग। अगर पेज टू को ही सिर्फ इंडेक्स कराना है, आपने कैनोनिकल इसी पेज को बनाया है, तो अगर पेज वन और थ्री पर कैनोनिकल के साथ साथ नो इंडेक्स टैग भी लगा दें तो फिर ये एरर यहां पर नहीं दिखाई देगी, क्योंकि यहां पर तो सिर्फ नॉट इंडेक्स यूआरएल की लिस्ट आ रही है ना। जब आपने खुद से ही नो इंडेक्स लगा दिया तो फिर ये इशू यहां पर नहीं आना चाहिए। थ्योरी में ये आइडिया सही लगता है, लेकिन इसका यूज नहीं करना चाहिए, ये आइडिया गलत है, रिस्की है, डेंजरस है। कैनोनिकल टैग्स हिंट होते हैं, गूगल मान सकता है और मे भी ना माने, लेकिन नो इंडेक्स एक इंस्ट्रक्शन होता है, गूगल को मानना ही पड़ेगा। अगर गूगल आपके दिए हुए canonical tag को नहीं मानना चाहता है, पेज टू को नहीं इंडेक्स करना चाहता है, तो उसका मतलब ये नहीं है कि वो पेज वन या थ्री को ही इंडेक्स करेगा, वो किसी और एक्सटर्नल पेज पर भी जा सकता है, किसी दूसरी वेबसाइट के पेज को इंडेक्स कर सकता है, उसे शो कर सकता है। अगर आप पेज वन और थ्री पर नो इंडेक्स लगा देते हैं तो फिर आपको ट्रैफिक का लॉस होगा, क्योंकि गूगल किसी और वेबसाइट पर जाकर उस पेज को इंडेक्स कर लेगा, आपका पेज छोड़ देगा। इसीलिए canonical tag के साथ में नो इंडेक्स लगाना गलत आइडिया है। So moral of the story क्या हुआ, alternate page with proper canonical tag में आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, ये कोई इशू नहीं है, ये कोई एरर नहीं है, ये एक मैसेज है, एक तरीका है गूगल के ये बताने का कि भाई तुमने ही बोला था इन पेजेस को इंडेक्स नहीं करना है canonical tag लगा के, इसीलिए मैंने इंडेक्स नहीं किया है। सो गूगल को दोष देना बंद करिए, इसका सोल्यूशन ढूंढना बंद करिए, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, भूल जाइए। Thank you so much for watching this video. My name is Amit Tiwari from amittiwari.net and I will see you next time. Take care.